Hi everyone, hope you're doing well. Today's video will be part of our YouTuber free strategy series where we test strategies provided by your favorite YouTubers and backtest those strategies and calculate the real win rate. ये वीडियो के लिए जब मैं आइडिया ढूंढ रहा था आपके कमेंट्स में, तभी मुझे ये मिला। इतने सारे रिक्वेस्ट किए आपने मुझे siddharth bhanushali पे वीडियो बनाने के लिए, जो मैं कब से ट्राई कर रहा था अवॉइड करने का। ऐसा नहीं है कि मैं इनका strategy टेस्ट नहीं करना चाहता। ऑनेस्टली बोलूँ, मेरे चैनल को ट्रैक्शन ही मिला था उनके strategy को बैक टेस्ट करने के बाद, और मेरे को ये बात मानने में कोई शर्म नहीं है। strategy अच्छी थी, रिजल्ट्स भी अच्छा था, इसलिए मैंने उसकी तारीफ़ किया था और उन्होंने भी वो वीडियो को अप्रिशिएट किया था। And I still respect him for that and I don't have any hate for him. Problem तब हुआ जब उनका एक और strategy मैंने बैक टेस्ट किया और उसका रिजल्ट्स अच्छा नहीं था, तो हमें कॉपीराइट स्ट्राइक सब मिले। तब हमारा चैनल नया नया था और जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं ना, उनको पता होगा कि चैनल पे हमारा हालत क्या था। इसलिए मैं वीडियो बनाना अवॉइड कर रहा था उनके, ताकि मेरे को और कोई कॉपीराइट स्ट्राइक ना मिले। ऑलरेडी चैनल पे अभी के आर ए अकेडमी का कॉपीराइट स्ट्राइक आके रखा है, पता नहीं इनको क्या मज़ा आता है कॉपीराइट स्ट्राइक देने में। बट अब आप लोगों की रिक्वेस्ट भी तो मैं इग्नोर नहीं कर सकता ना, इसलिए आज हिम्मत करके ये वीडियो बना रहा हूँ। उम्मीद कर रहा हूँ इस पर कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। So in today's video we will see another famous strategy. Credit for the strategy goes to Siddharth Bhanushali, who has a YouTube channel with over 1 million subscriber. आप उनका चैनल देख सकते हो स्क्रीन पे। By the time of recording हमारे भी चैनल पे बहुत जल्दी ट्वेंटी के होने वाले हैं। सो, अगर आप में से कोई है जिसने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारा कंटेंट भी अच्छा लग रहा है, तो भाई जल्दी सब्सक्राइब कर दो। किस बात का वेट कर रहे हो? और अगर हमारा ट्वेंटी के हो गया है तो भी सब्सक्राइब करो, उसमें क्या हो गया। So in today's video we will see another famous strategy which is called as 2233 SMA scalping strategy. Screen पे आपको उनका वीडियो दिख रहा होगा। नाम से आपको इतना समझ गया होगा ये एक scalping strategy है जिसमें उन्होंने 22 और 33 SMA use किया है। उन्होंने ये strategy Nifty के लिए बताया है, तो हम भी इसे Nifty में ही टेस्ट करेंगे। तो इंट्रो के बाद हम strategy पे चलते हैं, जहां हम 2233 SMA scalping strategy provided by Siddharth Bhanushali को टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे इन Nifty और चेक करेंगे कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insights. Let's start the video. सबसे पहले हम trading व्यू ओपन करेंगे। अब टाइम फ्रेम को 3 मिनट कर देंगे। अब ऊपर इंडिकेटर में क्लिक करेंगे और SMA सर्च करेंगे, तो ये बिल्ट इन वाला मूविंग एवरेज सिंपल आएगा। हम इसे चार्ट में 2 बार ऐड कर लेंगे। अब ये पहले वाला जो इंडिकेटर है उसका सेटिंग्स ओपन करेंगे।
पीरियड को 22 करेंगे और स्टाइल में जाके कलर अपने हिसाब से जो भी रखना है रख सकते हो। मैं ग्रीन कर देता हूँ अभी और थिकनेस बढ़ा देंगे और ओके कर देंगे। सेम अभी दूसरा वाला इंडिकेटर भी ओपन करेंगे, उसमें भी पीरियड को हम 33 करेंगे और स्टाइल में जाके कलर अपने हिसाब से चेंज करेंगे और थिकनेस को बढ़ा देंगे और ओके कर देंगे। लो, हो गया सेटअप रेडी। चलिए रूल्स फॉर बाय एंट्री देखते हैं। सबसे पहले both 22 and 33 SMA should be rising. फिर price should take a retest making a green candle at this band. इसका मतलब ये है कि समझो प्राइस ऐसा नीचे से ऊपर गया, तब आपको कंसीडर नहीं करना है। प्राइस ऊपर जाके वापस जब बैंड पे रिटेस्ट करेगा ना और एक ग्रीन कैंडल बनेगा जो ये बैंड को टच कर रहा हो, तभी ही आपको एंट्री लेना है। सो, जहाँ पर भी ये ग्रीन कैंडल फॉर्म होगा वो हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। Entry would be high of the trigger candle, stop loss would be low of the trigger candle और टारगेट टू टाइम्स द रिस्क. जैसे आप देख सकते हो ये एग्जाम्पल विन था। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे यहाँ देखो, इधर ये कैंडल पे हमें बाय सिग्नल मिला है, यहाँ दोनों एस एम ए भी राइजिंग है और प्राइस रिटेस्ट कर रहा है और एक ग्रीन कैंडल बना है जो ये बैंड को टच भी कर रहा है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन गया। सो हम इस ट्रिगर कैंडल के हाई के ऊपर एंट्री लेंगे, स्टॉप लॉस ट्रिगर कैंडल का लो रखेंगे और target two times the risk. So ये एग्जाम्पल विन था। चलिए और एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे यहाँ देखिए, इधर भी हमें एक कैंडल मिला है, यहाँ पर बाई सिग्नल जैसा हुआ है, यहाँ दोनों एस एम ए राइजिंग है और प्राइस भी जाके बैंड को रिटेस्ट कर रहा है और यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बना है जो ये बैंड को टच कर रहा है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन गया। अब इस ट्रिगर कैंडल के हाई के ऊपर एंट्री लेंगे, स्टॉप लॉस ट्रिगर कैंडल का लो रखेंगे और target two times the risk. But unfortunately यहाँ हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। कोई बात नहीं यार, विन और lose is part of the game ना। चलिए अब रूल्स फॉर सेल एंट्री भी देख लेते हैं। First, both 22 and 33 SMA should be falling. Price should take a retest making a red candle at this band. Basically इसका मतलब ये है कि प्राइस ऐसा नीचे आना चाहिए और वापस जाके ये बैंड को टच करना चाहिए और एक रेड कैंडल बनाना चाहिए जहाँ पर उसका रिटेस्ट लिया है और ये रेड कैंडल ये बैंड को टच करना चाहिए। सो, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर ऐसा हुआ है। सो, ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। Entry would be low of the trigger candle, stop loss would be high of the trigger candle और target two times the risk. जैसे आप देख सकते हो ये एग्जाम्पल विन था। चलिए और एक एग्जाम्पल देखते हैं। यह देखिए, इधर हमें एक सेल सिग्नल मिला है, यहाँ दोनों एस एम ए फॉलिंग है और प्राइस रिटेस्ट कर रहा है मेकिंग अ रेड कैंडल जो ये बैंड को टच भी कर रहा है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन गया। हम इस ट्रिगर कैंडल के लो पे एंट्री लेंगे, स्टॉप लॉस हाई के ऊपर रखेंगे।
और target two times the risk. So ये एग्जाम्पल भी हमारे लिए विन था। चलिए, आई होप आपको strategy क्लियर है। मैं जानबूझ के इतने सारे एग्जाम्पल कवर करता हूँ ताकि आपको सब क्लियर हो। आप उनका वीडियो भी ज़रूर देखिए अगर आपको strategy के बारे में और जानना है तो। तो इस strategy को हम टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे और इसका असली win rate चेक करेंगे। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट्स देखते हैं। So the test are over. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was 100, उसमें से 59 are win and 41 was loss. So win rate हुआ 59%, वाओ। और total gain in account was 26.47% and max drawdown is minus 1.25%. Continuous win in a row is 8 और continuous lose in a row is 4. So total duration of the test was 1.512 months. जैसे आप देख सकते हो strategy is profitable. 26.47% का gain in 1.512 months with a drawdown of just minus 1.25%. It's really amazing है। स्कैल्पिंग सबको नहीं जमता है और सिंस आपको स्कैल्पिंग में बहुत कम प्राइस मूवमेंट कैप्चर करना होता है, for a scalping strategy 26.47% gain in 1.5 months is pretty good. Kudos to Siddharth Bhanushali for sharing this amazing strategy. देखो ये वाली strategy कितनी अच्छी निकली उनकी। ऐसा कोई मेरे को उनके लिए हेट नहीं है, पहले मैं बता देता यार। एज ऑलवेज जैसे मैं आपको बोलता हूँ, सीधा मेरी बात या किसी की बात आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर strategy को पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि strategy कैसे काम करता है। So I'll add the strategy in the Google Sheet, link in the description, and this takes the 28th position in the list. You can check the list and review or rewatch any specific strategy you like. So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video. अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपके स्क्रीन पे होगा, और अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में ज़ीरोधा का लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट बना के आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको ये वाली Backtesting sheet चाहिए तो मैंने ऑलरेडी इसे मेरे चैनल पे शेयर किया है, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, इसे ज़रूर देखना, आपको मिल जाएगा। प्लीज़ comment में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी strategy आप चाहते हैं कि हम Backtest करें अपने फ्यूचर वीडियोस में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी strategy के वीडियोस भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way. So see you next time.